Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, हमारी प्राचीन भारतीय सांस्कृतिक विरासत और परंपराएँ इतनी बलवती हैं कि वह युगों युगों तक समाप्त नहीं हो सकती। विज्ञान चाहे जितनी भी प्रगति क्यों न कर ले, लेकिन हमारी प्राकृतिक और हमारी जो भारतीय परंपराएँ हैं, संस्कृति है, उसके आगे विज्ञान की एक नहीं चलती। दोस्तों, ऐसा ही जो है एक वाकया आप प्रतिदिन देखते होंगे। आप ये तो नहीं कह सकते हैं कि दुनिया अंधविश्वासी है, लेकिन दोस्तों आप देखते हैं कि लोग आज भी अपने घरों के दरवाज़ों पर, खिड़कियों पर, यहाँ तक कि जो दुकानदार हैं अपने दुकानों की शटर पर नींबू और मिर्च लटकाते हैं। दोस्तों, ट्रेंड इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि ये चीज़ें जो भारतीय परंपराओं में थीं, जो प्राकृतिक थीं, आज वो जो है आर्टिफिशियल बनने लगी हैं, फाइबर की बनने लगी हैं, प्लास्टिक की बनने लगी हैं और लोगों को जो है दुकानों पर लटकाने के लिए तरह-तरह के नींबू और मिर्च बनावटी आने लगे हैं और लोग लटकाए रखते हैं। तो दोस्तों, इसका कारण क्या है, आइए हम लोग विश्लेषण करते हैं और जानते हैं कि क्या इसका कारण कोई इसके पीछे विज्ञान है, कोई परंपरा है, सेहत है या टोटका है। तो दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि दरवाजे पर नींबू मिर्च टोटका नहीं, सेहत से है इसका कनेक्शन। हर व्यक्ति का विश्लेषण अलग-अलग हो सकता है, हर व्यक्ति का नज़रिया अलग-अलग हो सकता है, लेकिन दोस्तों मूलतः जो भी हमारी प्राकृतिक, जो हमारी भारतीय संस्कृति थी, जो है, जो भी परंपराएं थीं, उनमें कोई ना कोई रहस्य तो छिपा था, तभी लोग उनका प्रयोग करते थे और वो आज भी चली आ रही हैं, वैसे कि तैसे आज भी चली आ रही हैं। आप देखेंगे दोस्तों, बड़े-बड़े घरों में ये सारी चीज़ें अपनाई जाती हैं, वो इन चीज़ों को ज़्यादा करते हैं। तो क्या हम कह सकते हैं कि वो सभी अंधविश्वासी हैं? शायद नहीं दोस्तों, इसका कोई ना कोई कारण तो है। तो दोस्त, दोस्तों बताना चाहूँगा कि नींबू में मौजूद तत्व आसपास के वातावरण को शुद्ध करते हैं और मिर्च का स्वाद ज्वलंत होने के कारण उसे कोई भी ज़्यादा देर देखना पसंद नहीं करता, इसलिए वो स्थान नज़र से बच जाता है। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि बुरी नज़र से बचाने के लिए ये नींबू और आपका जो है मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है, दरवाज़ों पर लटकाया जाता है। आपने कई बार देखा होगा कि अक्सर घरों या दुकानों के द्वार पर लोग नींबू मिर्च लटका कर रखते हैं। इसके पीछे माना यह जाता है कि इससे घर या दुकान में बुरी शक्तियों का प्रवेश नहीं होता। लेकिन इस टोटके से परे इसका एक बेहद खास साइंटिफिक रीज़न भी है, इसका एक वैज्ञानिक कारण भी है जो ज़्यादातर लोगों को नहीं मालूम। दरअसल साइंटिफिक तौर पर देखें तो घर में हवा, सुगंध या दुर्गंध का आगमन घर के मुख्य द्वार से ही होता है।
आमतौर पर घर या दुकान का दरवाज़ा ऐसे स्थान पर होता है जहाँ से पूरे घर या पूरी दुकान में आसानी से प्रवेश हो सके। तो दोस्तों, जहाँ से हम घर या दुकान के हर हिस्से में आसानी से प्रवेश करते हैं, वहीं से हवा भी हर हिस्से में प्रवेश कर सकती है। ये तो हुई घर में पहुँच की बात। वहीं नींबू में मौजूद तत्व आसपास के वातावरण को शुद्ध करते हैं और मिर्च का स्वाद ज्वलंत होने के कारण उसे कोई भी ज़्यादा देर देखना पसंद नहीं करता, इसलिए वो स्थान नज़र से बच जाता है। दोस्तों, नींबू मिर्च ही क्यों? हालाँकि आपको बताना चाहेंगे जो है कि हमारे ये जो वीडियो है, इसका उद्देश्य किसी टोटकों को बढ़ावा देना नहीं, अंधविश्वास को बढ़ावा देना नहीं, बल्कि जो परंपरा चली आ रही है उस पर फोकस करना है, उसका विश्लेषण करना है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आपने सुना होगा कि जिस स्थान पर नींबू का पेड़ होता है वहाँ अन्य स्थानों के मुकाबले बहुत कम बैक्टीरिया होते हैं, जिसके चलते वहाँ का वातावरण बहुत साफ रहता है। हालाँकि नींबू का पेड़ शहर के घरों में होना संभव नहीं है, इसलिए लोग घर के बाहर नींबू मिर्च लटका लेते हैं, जिससे घर में आने वाली हवा शुद्ध हो जाए और वहाँ मौजूद लोगों को स्वच्छ वातावरण और सकारात्मक ऊर्जा मिल सके। इसके अलावा मिर्च को लेकर हम साइंटिफिक तौर पर सोचें तो जब हम मिर्च नींबू जैसी चीज़ देखते हैं तो हमारे मन में इसका स्वाद महसूस होने लगता है। यही कारण है कि हम ज़्यादा देर उस स्थान या चीज़ को नहीं देख पाते, क्योंकि हमारा दिमाग जो है वो डाइवर्ट हो जाता है। इसके अलावा आपने यह भी देखा होगा कि घर के बाहर नींबू मिर्च लटकाने से पहले अक्सर लोग नींबू में सुई से छेद करते हैं या फिर उसे सुई की मदद से धागे में पिरोकर टांगते हैं। इसके पीछे लॉजिक ये है कि इसकी भीनी सुगंध हवा के जरिए अंदर के वातावरण में फैल जाती है और इस एंटीबैक्टीरियल खुशबू से कीड़े मकोड़े और कीट दूर रहते हैं और हवा में भी ताजगी आती है, जिसके चलते कई तरह की बीमारियों से बच सकते हैं। हालाँकि इसे कम से कम हफ्ते में एक बार बदल देना चाहिए, क्योंकि पुराना होने पर इससे एक तरह की दुर्गंध फैलने लगती है जो वातावरण को प्रदूषित कर देती है। दोस्तों, साथ में यह भी बताना चाहेंगे कि इसका ट्रेंड इतना बढ़ चला है कि मार्केट में जो है यह रेडीमेड मिलने लगा है, अर्थात फाइबर या प्लास्टिक के बनने लगे हैं। तो क्वेश्चन यह है कि फाइबर या प्लास्टिक के जो नींबू हैं, जो मिर्च हैं, उनसे तो कोई खुशबू नहीं आएगी, उनसे तो हवा शुद्ध नहीं होगी, उनसे बैक्टीरिया दूर नहीं भागेंगे, लेकिन लोग उनका भी प्रयोग करते हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप समझ सकते हैं कि इसका जो जुड़ाव है वो कहीं ना कहीं किसी न किसी टोटके से ज़रूर है कि लोगों के दिमाग को डाइवर्ट कर दें ताकि किसी विशेष पर्टिकुलर स्थान पर ज़्यादा देर तक लोगों की नज़रें ना टिकी रहें, अर्थात उसे जो है उस स्थान को न, बुरी नज़र से बचाए रखना ही इसका विशेष कारण है।
दोस्तों, आप यह भी जानते हैं कि नींबू स्वास्थ्य की दृष्टि से नींबू बहुत ही लाभदायक होता है, लेकिन नींबू में आपके संकट दूर करने की क्षमता भी है और यह नींबू आपको मालामाल भी बना सकता है, जो इसके चमत्कारिक टोटके के रूप में लोग इसे अपनाते हैं। दोस्तों, पहली बात तो अगर हम परंपरा की बात करें तो बुरी नज़र से बचाए नींबू, यह उपाय तो आप जानते ही होंगे। अक्सर दुकानों में हरी मिर्च के साथ एक नींबू टंगा होता है। जिस तरह एक प्याज टांगने से वह आसपास की गर्मी सोख लेता है, उसी तरह नींबू बुरी नज़र को सोख लेता है। माना जाता है कि नींबू का खट्टा और मिर्च का तीखा स्वाद बुरी नज़र वाले व्यक्ति की एकाग्रता भंग कर देता है, जिससे वह अधिक समय पर घर या दुकान को नहीं देख पाता। दोस्तों, यहाँ तक लोग अपनी गाड़ियों में भी टांगने लगे हैं। अपनी गाड़ियों में भी नींबू और मिर्च या फाइबर का बना हुआ नींबू नींबू मिर्च टांगते हैं। दोस्तों, वास्तु दोष मिटाए नींबू। जिस घर में नींबू का पेड़ होता है वहाँ किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा सक्रिय नहीं हो पाती। नींबू के वृक्ष के आसपास का वातावरण शुद्ध और सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर होता है। नींबू का पेड़ घर के वास्तु दोष को दूर करता है। यदि पेड़ नहीं है तो एक नींबू लेकर उसे घर के चारों कोनों में सात बार घुमाएँ और कहीं सुनसान जगह पर ले जाकर उसके चार टुकड़े करके चारों दिशाओं में नींबू का एक टुकड़ा फेंक कर लौट आए। लौटते वक्त पीछे मुड़कर ना देखें। ऐसा जो है लोगों के मन में ऐसा विश्वास है, ऐसी आस्था है, ऐसी परंपरा है। सफलता हेतु भी लोग नींबू का प्रयोग करते हैं। कड़ी मेहनत के बाद भी सफलता नहीं मिल रही है तो किसी हनुमान मंदिर जाएँ, अपने साथ एक नींबू और चार लौंग लेकर जाएँ। इसके बाद मंदिर में पहुंचकर नींबू के ऊपर चारों लौंग लगा दें। फिर हनुमान जी के समक्ष हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके बाद हनुमान जी से सफलता दिलवाने की प्रार्थना करें और नींबू लेकर कार्य प्रारंभ कर दें। इससे आपके कार्य में सफलता की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। दोस्तों, ऐसा भी लोगों का विश्वास है और बहुत सारे लोग ऐसा करते भी हैं, लेकिन उसको इनका कितना बेनिफिट मिलता है ये तो वही समझ सकते हैं जिन्होंने ऐसा टोटका अपनाया है। बुरी नज़र उतारने के लिए भी नींबू का प्रयोग करते हैं। यदि किसी बच्चे को या बड़े इंसान को किसी की बुरी नज़र लग गई हो तो उसके सिर के ऊपर से पैर तक सात बार नींबू वार लें। इसके बाद इस नींबू के चार टुकड़े करके किसी सुनसान स्थान पर या किसी तिराहे पर फेंक फेंक दें। नींबू के टुकड़े फेंकने के बाद पीछे ना देखें। ऐसा लोगों के बीच जो है मान्यताएँ हैं, ऐसी परंपराएँ हैं। दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये जो रहस्य है, ये कुछ बात समझ में नहीं आती। कभी-कभी ये देखा जाता है कि अगर किसी बच्चे को, बच्चों को मामले में अक्सर देखा गया है कि छोटा बच्चा अगर बीमार हो गया है तो आप उसकी कितनी भी दवा करा लीजिए वो जल्दी से ठीक नहीं होता है। लेकिन लोग जाकर उसका झाड़ फूँक करा लेते हैं और झाड़ फूँक कराने से ही जो है वो बच्चा ठीक हो जाता है। और बड़े-बड़े लोग, ये नहीं कि जो है सिर्फ जो है ऐसे वैसे लोग, बड़े-बड़े लोग भी इस पर विश्वास करते हैं और वह जो है बच्चे को झाड़ फूँक करवाते हैं और इससे बच्चा जो है स्वस्थ भी होने लगता है। तो कहीं ना कहीं इसका कोई ना कोई इसमें रीज़न तो है, लेकिन मैं जो है अपनी तरफ से आपको ये कभी नहीं कहूँगा कि अगर बच्चा बीमार होता है तो आप झाड़ फूंक के चक्कर में पड़े, आप उसका प्रॉपर इलाज करवाएं। व्यापार में लाभ हेतु यदि किसी का व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है तो उसके लिए एक छोटा सा उपाय, एक नींबू को दुकान या संस्थान की चारों दीवारों पर स्पर्श कराए। इसके बाद नींबू को चार टुकड़ों में अच्छे से काट ले और चारों दिशाओं में नींबू का एक एक टुकड़ा फेंक दे। इससे दुकान की निगेटिव एनर्जी नष्ट हो जाती है और व्यापार में लाभ होना शुरू हो जाएगा। यह उपाय कम से कम सात शनिवार को करें। दोस्तों, आपने यह भी देखा होगा कि आते जाते आपने देखा होगा कि सड़कों पर जो है लोग नींबू काट करके वहाँ पर जल चढ़ाए हुए हैं, वहाँ पर सिंदूर हल्दी वगैरह लगा करके नींबू वहाँ पर रखे हुए हैं और यहाँ पर नींबू का टोटका वहाँ पर कर रहे हैं। तो ये बात है उनके मन की और इससे उन्हें जो है आत्मविश्वास मिलता है, उन्हें लगता है कि हाँ उनका जो उनकी समस्या थी अगर वो ठीक हो गई है तो वो इसे कर सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। भाग को चमकाने हेतु एक नींबू लें और उसको अपने सिर के ऊपर से सात बार वार कर उसके दो टुकड़े करें। बाएं हाथ का टुकड़ा दाईं तरफ आ जाए और दाएं हाथ का टुकड़ा बाईं तरफ फेंक दें। या नौकरी पाने हेतु एक नींबू के ऊपर चार लौंग गाड़ दें और ओम श्री हनुमते नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। नींबू को अपने साथ लेकर जाएं, आपका काम अवश्य बन जाएगा। ऐसा दोस्तों लोगों के अंदर विश्वास है, लोग ऐसी मान्यताओं पर विश्वास करते हैं। अगर आपको नौकरी या काम नहीं मिल रहा है और आप मारे मारे फिर रहे हैं तो एक दाग रहित बड़ा नींबू लें और चौराहे पर 12 बजे से पहले जाकर उसके चार हिस्से कर लें और चारों दिशाओं में दूर दूर फेंक दें। फलस्वरूप बेरोजगारी की समस्या समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों ये नींबू से जुड़े हुए टोटके हैं, और भी हैं। यदि घर में कोई व्यक्ति या बच्चा रोगग्रस्त है और काफ़ी दवाइयाँ लेने के बाद भी सही नहीं हो रहा है तो शनिवार को एक नींबू लेकर रोगी के सिर से सात बार उल्टा घुमाएं, फिर एक चाकू सिर से पैर तक धीरे धीरे स्पर्श करते हुए नींबू को बीच से काट दें। दोनों टुकड़ों दोनों टुकड़े दो दिशा में संध्या समय फेंक दें या टोटका किसी जानकार से पूछकर करेंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि इसमें समय का विशेष महत्व है। अगर बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही है तो तीन पके हुए नींबू लेकर एक को नीला, एक को काला, तीसरे को लाल रंग की स्याही से रंग दें। अब तीनों नींबुओं पर एक एक साबुत लौंग गाड़ दें। इसके बाद तीन मोटी मोतीचूर के लड्डू लेकर तथा तीन लाल पीले फूल लेकर एक रुमाल में बांध दें। अब प्रभावित व्यक्ति के ऊपर सात बार उबार कर बहते जल में प्रवाहित कर दें। ध्यान रहे, प्रवाहित करते समय आसपास कोई खड़ा ना हो। संतान प्राप्ति हेतु यह उपाय किसी विशेषज्ञ से पूछकर ही करें। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में नींबू की जड़ लाकर उसे गाय के दूध में मिलाकर निसंतान स्त्री को पिलाएं, उसे पुत्र की प्राप्ति होगी। या समृद्धि के द्वार खोलने हेतु कई बार व्यक्ति के पास धन की आवक रुक जाती है, समृद्धि के द्वार बंद हो जाते हैं, हर तरह की प्रगति रुक जाती है। ऐसा लगता है कि किसी ने बंधन कर दिया हो। जिस प्रकार रस्सी से बांध देने पर व्यक्ति खुद को असहाय महसूस करता है, ऐसा ही आपको महसूस हो रहा है तो यह उपाय आजमाएं।
एक नींबू लें और किसी चौराहे पर जाकर उसे सात बार अपने ऊपर से वार कर उसे दो भाग में काट लें। एक भाग पीछे की ओर फेंक दें और दूसरा आगे की ओर फेंक कर काम पर चले जाएँ या घर आ जाएँ। दूसरा उपाय, अपने ऊपर से एक साबुत नींबू लेकर उसे 21 बार सिर से पैर तक वार कर उसे विपरीत दिशाओं में फेंक दें। इसके बाद एक साबुत पानीदार नारियल लें और उसे अपने ऊपर से 21 बार उतार कर उसे किसी देव स्थान पर साबुत का साबुत ही जला दें। तो दोस्तों, ये रहा नींबू से जुड़ी हुई टुटका। लेकिन दोस्तों, हमें समझ में नहीं आता है कि लोगों के अंदर ये विश्वास, ये धारणा है, ठीक है, नींबू हमारी प्राकृतिक चीज़ है, मिर्च हमारी प्राकृतिक चीज़ है, उसे हम खाने में भी प्रयोग करते हैं और अगर वो उसके उपयोग से किसी अन्य प्रकार की समस्या से भी हमें मुक्ति मिलती है तो वह करने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये जो नींबू है, इसे जो लोगों के अंदर मानता है कि आप इसको चौराहे पर जा कर के करिए या इसको रात को बारह बजे करिए या आपको, आप इसे फला फला दिशाओं में फेंक दीजिए। तो दोस्तों, सीधी सी बात है कि हम जहाँ पर इस ऐसा टोटका करते हैं, जिन भी एरिया में इसको हम फेंकते हैं, आखिर वहाँ भी तो लोग रहते हैं, वहाँ से भी तो आने जाने वाले लोग हैं। तो क्या हम अपनी बीमारियों को, अपनी समस्याओं को दूसरों को दे देना चाहते हैं? मेरे हिसाब से मान्यता में ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अगर आपको किसी प्रकार का टोटका करना है तो आप उसे अपने घर में कर लें और घर में ही उसे जो है समाप्त कर दें। अगर आप बाहर उसे करते हैं, बाहर करते हैं तो बाहर बहुत सारे लोग हैं, आपके टोटके से हो सकता है कि बहुत सारे लोग प्रभावित हो जाएं। तो हमें जो है संस, जो हमारी विरासत है, जो हमारी परंपरा है, उसकी अच्छी चीज़ों को ही अपनाना चाहिए। उसमें से जो अच्छी अच्छी बातें हैं उनको आप चुन लीजिए और आप ये भी सोचिए कि जिन चीज़ों से दूसरों का नुकसान हो, जिन चीज़ों से दूसरे प्रभावित हों, उन परंपराओं को हमें आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, उन परंपराओं को हमें दफन कर देना चाहिए और उसे वहीं पर छोड़ देना चाहिए। लेकिन अगर कोई भी परंपरा जो है, कोई भी विश्वास, कोई भी टोटका आपको फ़ायदा देता है और साथ ही साथ वह दूसरों को भी फ़ायदा देता है तो आप उसे कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन अगर किसी को किसी प्रकार का नुकसान देता है, सिर्फ अपने बारे में सोचता है कि हम सही हो जाएंगे, दूसरे बीमार हो जाएं, दूसरे जो है परेशान हो जाएं, तो मेरे जो है नज़रिए से ये कहीं से भी उचित नहीं है। तो मान्यताओं को आप उतना ही जो है पालिए, मान्यताओं को आप जो है उतना ही मानिए जिससे आपका भला हो और समाज का भला हो और सबका भला हो। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इतना ज़रूर है कि जो हमारी पुरानी मान्यताएं हैं वो आज भी हमारे साथ ट्रेंड बन करके बहुत तीव्र गति से, पहले जितना लोग नहीं मानते थे उससे कई गुना ज़्यादा बढ़ कर के वैज्ञानिक स्वरूप लिए हुए, आकर्षण लिए हुए, नए नए रंगों में, नए नए तरीकों में हमारे सामने पेश हो रही है और वो हमारी परंपराएं मार्केट में भी दिखती है और लोग उसका खूब उपयोग भी कर रहे हैं।
आप थोड़ा सा उदाहरण अगर आप लेकर के देखेंगे तो बाजार जो है वो प्राकृतिक फूलों और मालाओं से पटे पड़े रहते हैं। अभी दिवाली आ रही है, हर दुकान पर इतने ढेर सारे तरह तरह के फूल माला जो कि कागज़ के बने होंगे, जो कि जो है फाइबर के बने होंगे, प्लास्टिक के बने होंगे, पूरा सजे रहते हैं। जबकि मान्यता ये थी कि हाँ, आप बढ़िया एक सुंदर सी फूल की माला बना लीजिए और अगर आपको भगवान पर श्रद्धा है, विश्वास है तो आप उस फूलों से जो है आप उनकी पूजा कीजिए। लेकिन आजकल प्राकृतिक फूलों और प्राकृतिक माला मालाएं बाज़ार में खूब बिकती है, लोग उसे खूब खरीदते हैं। तो मेरा कहना आप समझ सकते हैं कि जो प्राकृतिक परंपराएं हैं वो हमारे सामने जो है आधुनिकता लेकर के एक ट्रेंड बन करके आ गई हैं, जिनका लोग जो है धड़ल्ले के साथ प्रयोग कर रहे हैं। कोई सोचता भी नहीं है कि यह अंधविश्वास है, परंपरा है, इसके पीछे प्लस क्या है, माइनस क्या है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। एक बार फिर से मैं कहूँगा दोस्तों कि इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा उद्देश्य अंधविश्वास को बढ़ावा देना नहीं है, बल्कि आपकी आंखें खोलना है कि हम अपने सांस्कृतिक विरासत से, परंपराओं से अच्छी चीज़ों को ग्रहण करें और नकारात्मक चीज़ों को, जिससे दूसरों को नुकसान हो, उन चीज़ों को वहीं पर दफन कर दें, वहीं पर छोड़ दें। तो मिलता हूँ दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।